हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं नरेश। हम आज देखने वाले हैं integration of greatest integer function यानी कि महत्तम पूर्णांक फलनों के समाकलन। कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं, जैसे कि आपके सामने एक से लेकर पांच तक क्वेश्चन है। Greatest integer function का हमें इंटीग्रेशन करना है, ये definite integral है, निश्चित समाकलन है। स्टूडेंट ये सारे ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार आईआईटी एंट्रेंस में पूछे जा चुके हैं और आरपीएससी एग्जाम में भी ये आ चुके हैं। तो इन इंटीग्रेशन को करने से पहले हमें यह जानना बहुत जरूरी है कि Greatest Integer Function होता क्या है, इसकी प्रॉपर्टी क्या है, इसका कंसेप्ट क्या है, तब जाके हम इंटीग्रेशन को कर पाएंगे, लिमिट्स को ब्रेक कर पाएंगे। तो बिना समय गंवाए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, जैसे कि हमारे सामने x है Greatest Integer Function. तो स्टूडेंट ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब यहां पर होता है x या x से छोटा इंटीजर। जैसे कि अगर मैं यहां पे लिखूं 2.4, 2.4 ग्रेटेस्ट इंटीजर में, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 2, ठीक है। इसी तरह अगर मैं लिखूं 3.9 तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 3। तो हमें यहां पे यह देखना है कि हम छोटे इंटीजर की ओर जा रहे हैं। 2.4 से छोटा इंटीजर क्या है 2, 3.9 से छोटा इंटीजर क्या है 3। देखिए 3.9 और 2.4 से छोटे इंटीजर 3 के अलावा जैसे 3 है यहां पर, 2 है, 1 है, और भी इंटीजर्स हैं, पर इसमें हमें ग्रेटेस्ट लेना है जो होता है 3, इसीलिए 3.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर हो जाएगा 3। अगर हम नेगेटिव वैल्यू भी ले लें तो भी यही कंसेप्ट हम अप्लाई करेंगे। जैसे 2.9 की अगर हम बात करें तो 2.9 अगर नंबर सिस्टम की ओर देखें यहां पर, तो अगर ये माइनस टू है हमारे पास, ये माइनस थ्री है और जैसे ये माइनस टू है, तो हमने अभी क्या बोला कि हमें छोटा इंटीजर लेना है, छोटा इंटीजर, ठीक है। तो 2.9 यहां कहीं पे होगा, 2.9, इससे छोटा क्या है माइनस तीन। जी हाँ, नंबर लाइन की ओर हम बढ़ते हैं तो इस तरफ जो है लेफ्ट हैंड साइड में वो छोटे होते हैं और राइट हैंड साइड में हम बढ़ते हुए जाते हैं। तो 2.9 माइनस टू पॉइंट नाइन से छोटा इंटीजर क्या है माइनस थ्री, तो यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री। इंटीजर पे कोई समस्या नहीं है दोस्तों, इंटीजर अगर जैसे कि फोर है तो वो फोर ही रहेगा, इंटीजर पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो आप समझ चुके हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब क्या होता है। ये समझ लेने से हमारा इंटीग्रेशन अब ज्यादा आसान हो जाएगा कर लेना। तो बड़े हम आगे यहाँ पर हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमें। स्टूडेंट मैं आपको एक बात बता दूं यहां पर कि हमें ऐसे ही इंटीग्रेशन समझने हैं क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते हैं, जैसे कि मॉड एक्स का हुआ या ग्रेटेस्ट इंटीजर का हुआ। पहला क्वेश्चन हमारा है limit zero to three greatest integer x. इसको समझे हम। देखिए स्टूडेंट ध्यान दीजिए, सबसे पहले लिमिट जो है हमारी वो जीरो से लेकर तीन तक जा रही है। तो अगर मैं लिमिट की बात करूं यहां पर, लिमिट की, लिमिट एक्स, तो वो जा रही है हमारे पास जीरो से लेकर तीन तक। ये जीरो से लेकर तीन तक मेरी लिमिट है, ठीक है। अब जीरो से तीन तक लिमिट जा रही है तो बीच में इंटीजर कौन कौन से आ रहे हैं, क्योंकि इंटीजर पे ब्रेक होता है, तो इंटीजर आ रहा है वन और एक आ रहा है टू और फिर आ गया थ्री। तो हम यहाँ पे लिमिट कौन सी ले लेंगे, जीरो से लेकर वन, एक लिमिट आ जाएगी हमारा जीरो से लेकर वन। दूसरी लिमिट हम ले लेंगे वन टू टू और तीसरी लिमिट हम ले लेंगे टू टू थ्री।
अब हमें देखना है कि जीरो से वन, जीरो से वन में हमारा जो वैल्यू है उसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, एक्स की वैल्यू क्या होगी ग्रेटेस्ट इंटीजर में। तो जीरो और वन में छोटा जो इंटीजर है वो जीरो है, तो हम जीरो ले लेंगे। प्लस इसी तरीके से वन और टू की हम बात करें तो वन और टू में छोटा इंटीजर कौन सा है, वन, तो वन आ जाएगा। और इसी तरीके से हम टू और थ्री के बीच की बात करें तो छोटा इंटीजर कौन सा हो जाएगा, टू हो जाएगा। बस ये आसान सा ब्रेक आपको करना है, टुकड़े में बांटना है इस तरीके से। ये बांटने के बाद आप इंटीग्रेशन तो आसानी से कर पाएंगे। जैसे जीरो की बात करें तो वो हो जाएगा जीरो प्लस वन का इंटीग्रेशन आपका हो जाएगा एक्स, लिमिट लग जाएगी वन से टू ऊपर लिमिट, प्लस टू आपका कांस्टेंट है बाहर लिख सकते हैं आप, और इंटीग्रेशन हो जाएगा again x two two three. आपको करना क्या, सिर्फ लिमिट पुट करनी है, upper limit minus lower limit plus two, upper limit minus lower limit. Simplify करने पर आ जाएगा two minus one one plus two is equal to three. तो यह हो जाएगा आपका आंसर। इंटीग्रेशन दोस्तों बहुत आसान है, सिर्फ आपको लिमिट को ब्रेक करना है यहाँ पर, और लिमिट हमने ब्रेक की इंटीजर में। अब यहाँ पर जीरो से लेकर थ्री पूछा है आपसे स्टूडेंट, और अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपके सामने आ जाए और यहाँ पर लिमिट ज्यादा हो, जैसे जीरो से फोर हो जाए, फाइव हो जाए, सिक्स हो जाए, तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। यहाँ पर मैं एक आप ट्रिक सिखा देता हूं आपको, एक शॉर्ट ट्रिक है स्टूडेंट। ट्रिक क्या है देखिएगा, ट्रिक ये है कि अगर आपके पास ऐसा इंटीग्रेशन हो जीरो से लेकर एन और ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू आपसे पूछे, एन हो सकता है वन टू थ्री फोर कुछ भी, तो आपको क्या करना है, आपको लिखना है n n minus one upon two. जी हाँ, ये सम का फॉर्मूला ही है, सीधा सीधा सम का फॉर्मूला। जैसे यहां पर अगर थ्री है जीरो से लेकर थ्री, तो आपके पास आ जाएगा जीरो प्लस वन प्लस टू यानी कि थ्री। इसी तरह अगर आप एन, एन यहाँ पे अगर आपके पास फोर आ जाएगा तो हो जाएगा zero plus one plus two plus three. जैसे कि एन इज इक्वल टू यहाँ पे आप फोर ले लेते हो तो फॉर्मूला बन जाएगा four, four minus one three, तो ये आपका आंसर हो जाएगा आपके पास सिक्स। ठीक है, तो ये इसकी शॉर्ट ट्रिक है, ये अप्लाई कर सकते हो आप यहाँ पर। आगे बढ़े यहाँ पर हम और कुछ और क्वेश्चंस की ओर देखें, जैसे कि हमने देखा था यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, ये वाला, इस टू की ओर बढ़े हम। क्वेश्चन नंबर टू, ये ट्रिक स्टूडेंट आपको ध्यान रखनी है, इस टाइप के ग्रेटेस्ट इंटीजर के लिए आपको काम में लेनी है। नेक्स्ट आप ट्रिक क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, लिमिट हमारी जीरो से लेकर टू है और यहां पर क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर आ रहा है। ऐसे क्वेश्चन को आप विशेष ध्यान दीजिए कैसे करना है। देखिए सबसे पहले हम लिमिट की बात करें तो लिमिट कहां से कहां तक जाएगी, एक्स की लिमिट। एक्स हमारा है जीरो से लेकर जीरो से लेकर टू तक है हमारे पास यहां पर एक्स लिमिट जीरो से टू, तो ये हो गया जीरो से लेकर टू। अब हम बात करें हमारे इस फंक्शन की, तो फंक्शन हमारा है ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी इस पर हम देखें। जब एक्स जीरो है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा जीरो, और जब एक्स आपका टू है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर। यहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लियर हो रहा है हमारे पास, ठीक है। अब हमें क्या देखना, ध्यान दीजिएगा, जीरो से लेकर फोर के बीच में कितने इंटीजर्स हमारे पास हैं। जीरो से लेकर फोर के बीच में हमारे पास इंटीजर है वन, इंटीजर है टू, इंटीजर है थ्री।
हमारे पास ये इंटीजर हो गए। अब जब एक्स स्क्वायर जीरो है तो एक्स जीरो होता है, एक्स स्क्वायर वन है तो एक्स क्या हो जाएगा, वन। जब एक्स स्क्वायर टू है तो आपका एक्स क्या हो जाएगा, जी हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, रूट टू हो जाएगा। जब एक्स स्क्वायर थ्री है तो एक्स क्या हो जाएगा, रूट थ्री। और जब एक्स स्क्वायर फोर है तो एक्स क्या हो जाएगा, टू। ठीक है, अब देखिए यहां पर स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, ये जो ऊपर लिखा हुआ है zero one root two root three two, ये लिमिट है। ये क्या है, लिमिट है। और ये क्या है, एक्स स्क्वायर की वैल्यू है। अब देखिए लिमिट हम ब्रेक कर लेते हैं जीरो से लेकर वन, लिमिट हमारे पास जैसे है ये, फर्स्ट लिमिट आपकी हो जाएगी जीरो से लेकर वन, सेकंड लिमिट हम ब्रेक करेंगे जो हो जाएगी वन से लेकर रूट टू। इसी तरह लिमिट आप ब्रेक करते हुए चलिए। सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका खेल है वो यही है कि आप लिमिट को ब्रेक कीजिए, रूट टू से रूट थ्री, और लास्ट लिमिट हम ले लेंगे यहाँ पर रूट थ्री से लेकर टू हो जाएगी। तो ये आपकी लिमिट हो जाएगी जीरो से वन, वन से रूट टू, रूट टू से रूट थ्री और रूट थ्री से टू हो जाएगी लिमिट। अब हम बात करते हैं यहाँ पर स्टूडेंट, फिर से बता रहा हूं, ये जो है वो लिमिट है। अब हमें फंक्शन की वैल्यू पुट करनी है। हमारा फंक्शन, फंक्शन है हमारा ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर। देखिए तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू जीरो पे क्या है आपके पास, जीरो और वन जब लिमिट होती है जीरो और वन, तो जीरो और वन से छोटा कौन सा है, जीरो, तो आप जीरो लिख लोगे डी एक्स प्लस। इसी तरह जब आप वन और रूट टू में जाते हो, वन और रूट टू, वन और रूट टू की लिमिट लेते हो, तो आपका जो ग्रेटेस्ट इंटीजर आएगा, छोटा इंटीजर होगा वो आएगा वन, तो यहां जाएगा वन आपके पास, वन डी एक्स। इसी तरह आप आगे बढ़ते हो, रूट टू से रूट थ्री की ओर जाते हो, यानी कि रूट टू से रूट थ्री की ओर जाते हो, तो छोटा वाला इंटीजर आपका हो जाएगा टू, तो यहां लिख दोगे आप टू। आगे आप खुद गेस कर सकते हैं, जब हम जा रहे हैं रूट थ्री से टू की ओर, यानी कि लिमिट जब रूट थ्री से रूट थ्री से टू है तो हमारा ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो ये डी एक्स हो जाएगा। बस इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यही है। इसके बाद तो आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। ब्रेक करने के बाद इजी है इंटीग्रेशन करना। जीरो के लिए आप जीरो लिख देंगे, वन के लिए हो जाएगा आपका एक्स, अपर लिमिट और लोअर लिमिट यहाँ आ जाएगी, प्लस टू के लिए ये हो जाएगा upper limit root three minus root two यहाँ हो जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री बाहर आ जाएगा और एक्स आएगा इंटीग्रेशन, तो एक्स के लिए upper limit two minus root three हो जाएगा। इसको सॉल्व करना ईजी है, आसान है, कर सकते हो आप इसको। अपर लिमिट यानी कि root two minus one plus two root three minus two root two plus ये हो जाएगा six minus three root three. Student इसको आप सॉल्व करेंगे, ईजी है, सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा five minus root two minus root three, ये इसका हो जाएगा हमारे पास आंसर। ठीक है, तो कंसेप्ट है आपको लिमिट को ब्रेक करना है इस तरीके से। इसी टाइप से एक क्वेश्चन हम और देख लेते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरपीएससी में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है, जीरो से लेकर पॉइंट फाइव एक्स स्क्वायर, पहले भी फंक्शन यही था बट इस बार अपन ने लिमिट को थोड़ा सा चेंज कर दिया और लिमिट को ले लिया 1.5, यानी कि लिमिट अब हमने इंटीजर नहीं रखी। देखिए यहाँ पर इसको भी सॉल्व आसानी से कर सकते हैं, वही तरीका हम काम में लेंगे जो हमने सीखा है अभी। क्या देखिए, अगर हम लिमिट की बात करें यहाँ पर लिमिट एक्स, तो एक्स जो है वो कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो से लेकर 1.5 तक जा रहा है। गिवन है हमारे पास जीरो से लेकर 0.5, ये हो जाएगा। फंक्शन एक्स स्क्वायर है, greatest integer x square, तो एक्स स्क्वायर, एक्स जब जीरो होता है, एक्स जब जीरो होता है तो एक्स स्क्वायर जीरो हो जाएगा, और एक्स जब 1.5 होता है तो एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, 1.5 का स्क्वायर यानी कि 15 इंटू फिफ्टीन होता है 225, 225, तो उसके लिए हिसाब से हो जाएगा 2.25। इजी है। अब हम बात करते हैं यहां पर जीरो से लेकर 2.25 के बीच में कितने इंटीजर हैं। जीरो से लेकर 2.25 के बीच में इंटीजर है, एक तो 1 और एक है 2। जब एक्स स्क्वायर जीरो है तो एक्स वन है, जब एक्स स्क्वायर वन होगा तो एक्स हो जाएगा 1। इसी तरीके से जब एक्स स्क्वायर टू है तो एक्स क्या हो जाएगा रूट टू, और जब x square two point two five है तो आपको पता है वन पॉइंट फाइव लिखा हुआ ही है। तो लिमिट हमने ब्रेक कर ली, जीरो से वन, वन से रूट टू और रूट टू से वन पॉइंट फाइव, तो लिमिट आ जाएगी जीरो से लेकर वन प्लस सेकंड लिमिट आ जाएगी वन से लेकर root two plus third limit आ जाएगी रूट टू से लेकर वन पॉइंट फाइव, तीन लिमिट आ जाएगी हमारे पास। अब बात करें हम हमारा फंक्शन की, की वैल्यू क्या है, ये तो हमने x की वैल्यू पुट की लिमिट की फॉर्म में। अब हम बात करें फंक्शन की, फंक्शन हमारा है एक्स स्क्वायर ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो लिमिट जीरो से वन, जब लिमिट जीरो से वन होती है तो हमारा जो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर वो जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से जब लिमिट वन से रूट टू होती है, वन से रूट टू और वन टू से रूट टू में छोटा इंटीजर कौन सा है आपका वन है, तो वन आ जाएगा आपका। ठीक है, रूट टू और वन पॉइंट फाइव, रूट टू की वैल्यू होती है one point four one something, ठीक है, तो छोटा इंटीजर आपका क्या हो जाएगा टू। आपको इंटीग्रेट कर देना है, इंटीग्रेशन आसान है, सोल्व करेंगे आंसर निकाल सकते हैं आप, जीरो के लिए जीरो लगा सकते हैं, वन के लिए एक्स आ जाएगा, one root two upper limit minus lower limit लग जाएगा, टू के लिए भी वही आ जाएगा x root two one point five. Simple process है, सोल्व जब करेंगे तो आंसर आपका निकल के आएगा यहाँ पे two minus root two. Solve करके देखिएगा स्टूडेंट, आसान है क्वेश्चन करना, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम प्रिपरेशन से आप प्रिपेयर कर सकते हैं, एक या दो बार देखेंगे इस वीडियो को या इस कंसेप्ट को समझेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े चौथे क्वेश्चन की ओर देखिए हम यहाँ पर, तो स्टूडेंट यहाँ पे चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़े तो लिमिट है वन से लेकर root two e to the power greatest integer x square d x. ये एक क्वेश्चन जो है वो आरपीएससी के फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम में आया था अभी 2022 में मैथ्स के पेपर में। ठीक है, इस क्वेश्चन को हम देख लेते हैं यहाँ पे स्टूडेंट। तो यहाँ पर हम देखें तो लिमिट हमारे पास है वन से लेकर टू, तो x जो है हमारा वो है वन से लेकर रूट टू जाएगा, और यहाँ पर हमारे पास वही एक्स स्क्वायर ही है हमारा फंक्शन, तो जब x वन है तो एक्स स्क्वायर भी वन हो जाएगा, और जब x रूट टू है तो हमारा एक्स स्क्वायर हो जाएगा टू। अब यहाँ पर वन से टू के बीच में और कोई इंटीजर नहीं है हमारे पास, वन हम लिखते हैं यहाँ पर, इसलिए हमारा जो लिमिट इंटरवल है वो वन से लेकर रूट टू ही रहेगा। यहाँ पे ब्रेकअप सिर्फ वन से लेकर रूट टू ही होगा। और वन से लेकर रूट टू की अगर बात करें तो वहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर है वो क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा। तो ई की पावर जो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर है उसकी वैल्यू हो जाएगी वन डी एक्स। अब ई तो यहाँ पे कांस्टेंट है तो ई बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन आपको एक्स का वन का एक्स हो जाएगा, तो वन से लेकर रूट टू, तो फाइनल आंसर हो जाएगा यहाँ पे ई Root two upper limit minus one, ये आपका हो जाएगा फाइनल आंसर। इजी है क्वेश्चन, बस खाली ब्रेकअप जो है वो आसानी से कर लें आप इसका लिमिट का, तो क्वेश्चन हो जाएगा। अब बात करें हमारे आखिरी क्वेश्चन की ओर, जो हमारा पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन है स्टूडेंट लिमिट जीरो टू नाइन और यह है स्क्वायर रूट एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर। घबराने वाली कोई बात नहीं है, वही तरीका यूज में हम लेंगे जो हमने सीखा है। जैसे कि एक्स की अगर बात करें तो जीरो से लेकर नाइन तक, एक्स कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो से लेकर नाइन तक जा रहा है, ठीक है। अब बात करें हमारे फंक्शन की जो है ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर स्क्वायर रूट एक्स आ रहा है, तो उसके लिए हम क्या कह सकते हैं कि जब आपका एक्स, जब आपका एक्स होता है जीरो तो आप क्या कह सकते हो, अंडर रूट एक्स जीरो होता है तो अंडर रूट एक्स क्या हो जाएगा आपका जीरो, ठीक है। और जब एक्स आपका नाइन होता है, नाइन, तो आपका स्क्वायर रूट एक्स क्या हो जाएगा थ्री, यानी कि square root of nine is what three. ये आप इजीली कर सकते हैं। अब यहां पे अगर आप ब्रेक करना शुरू करें जीरो से लेकर तीन, जीरो से लेकर तीन के बीच में इंटीजर कितने हैं, वन है आपके पास और एक टू है, ठीक है। तो ये आप जीरो वन टू थ्री हो गया। अब जब आपका root x square root x zero है तो एक्स जीरो है, और जब आपका square root of x one है तब आपका एक्स क्या हो जाएगा वन। जब आपका square root of x two है तो एक्स क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही, उसका स्क्वायर कर देंगे फोर, और ये तो लिखा हुआ ही है कि स्क्वायर रूट ऑफ एक्स आपका थ्री है तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी नाइन। तो यहां पर हमें जो लिमिट पता चल गई है जीरो से वन, वन से फोर और फोर से नाइन, तो लिमिट हो जाएगी जीरो से लेकर वन पहली लिमिट, दूसरी लिमिट आपने ब्रेक की वन से लेकर फोर, और तीसरी लिमिट आपने ब्रेक की वो की आपने फोर से लेकर नाइन। अब बात करें हमारे फंक्शन की वैल्यू, तो जीरो से वन की अगर आप बात करो, जीरो से वन, ठीक है, तो ये हमारा एक्स की लिमिट है। फंक्शन जो है हमारा अंडर रूट एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो जीरो से वन जो लिमिट है उसके बीच में आपका छोटा इंटीजर हो जाएगा जीरो डी एक्स प्लस, अब आप बात करो आगे वन से फोर आप लिमिट लेते हो, वन से फोर, तो आपका जो स्क्वायर रूट है एक्स का वो आता है वन और टू, छोटा इंटीजर आपका वन है तो वन आ जाएगा। इसी तरह आप फोर से नाइन की ओर बढ़ो लिमिट में, फोर से नाइन में, तो आपका स्क्वायर रूट की वैल्यू टू और थ्री है, तो छोटा इंटीजर टू है तो टू आ जाएगा। यहाँ पे मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, इजीली कर सकते हैं। इंटीग्रेशन आसान है, ये तो जीरो है, यहाँ पे इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा, अपर लिमिट और लोअर लिमिट लग जाएगी, यहाँ पे टू बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा, इसका भी फोर से नाइन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर माइनस वन सॉल्व करने पर, प्लस ये हो जाएगा नाइन माइनस फोर, सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा थ्री, ये आ जाएगा टेन और आंसर हो जाएगा आपका थर्टी। इजी स्टूडेंट। तो ये तो हमारे टोटल फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे। अब इसी टाइप के और क्वेश्चन हैं, जैसे कि फाइव वाला, फोर वाला, थ्री वाला, इसी प्रकार के और क्वेश्चन है जो मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, प्लीज जरूर कीजिएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव जो अपन ने किया वैसा एक क्वेश्चन और भी है यहाँ पर, और अभी जो किए उस टाइप के क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन जो है वो कहीं ना कहीं आईआईटी के एंट्रेंस में या फिर आरपीएससी या किसी पीएससी में आए हुए क्वेश्चन है। आप इनको ट्राई कीजिए। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिए, आंसर मैंने लिखे हुए हैं ब्लैक कलर से, यहाँ पर इन सबके आंसर लिखे हुए हैं तीनों क्वेश्चन के, ठीक है। आ, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज Subscribe कीजिए चैनल को, Share कीजिए, और देखने के लिए वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.